आखिरकार सहबाद सरीफ ने एक बड़ी धमकी दी है इमरान खान को और काये कि देखो S.C.O. सम्मिट से पहले ऐसा कुछ सोचना भी मत 2014 वाली कहानी खिर से दोहराना चाहते हो ऐसा हम होने नहीं देंगे उस समय तुमने जिन्बिंग के साथ किया था और इस समय सब के साथ करना चाह रहे हो जानेंगे आखिरकार ऐसा क्यों कहा है तो वहीं दूसरी तरफ स्क्रीन पर एक तस्वीर देख रहे हैं राफेल बीमान के साथ ये क्या है जो फ्रांस बना रहा है और इसे भारत के लिए गेम चेंजर क्यों कहा जा रहा है जियो पॉलिटिक्स में बहुत कुछ चल रहा है फ्रांस ने अमेरिका वाला काम भारत के साथ कर दिया है हम ऐसे की तरह CIS News Network के इस एपिसोड में जानने को मिलेगा बहुत कुछ आई जानते हैं इन खबरों को विस्तार से स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए 2014 का ये आर्टिकल है जिस आर्टिकल में कहा जा रहा है कि जिन पिंग ने पाकिस्तान जाना कैंसिल कर दिया और अपने यहां जाने के प्लान को वो फिलाल के लिए डिले कर देते हैं अलजजीरा की एक खबर देखिए जिसमें ये कहा जा रहा है कि यहां पर चाइना के प्रेसिडेंट ने पोस्ट पॉन कर दिया पाकिस्तान का ट्रीप आखिर 2014 में ऐसा क्या हुआ था जिसकी वजह से यहां पर जिनपिंग और पाकिस्तान के उस समय के प्रधान मंतरी नवास सरीफ के बीच करीब 46 बिलियन डॉलर का कॉंट्रेक्ट साइन होना था लेकिन वो कॉंट्रेक्ट साइन नहीं हुआ अब अचानक से SEO सम्मेलन होने वाला है और SEO सम्मेलन के पहले सहबास सरीफ इमरान खान को चेतावनी दे रहे हैं लेकिन अभी ऐसा है ना पाकिस्तान का पूरा माहोल और पूरे पत्ते ऐसे बिचे हुए हैं कि इमरान खान के लिए सबसे बढ़िया समय अभी ही है काम करने का एक्सन लेने का कैसे तो आपको बता दू आईमेफ ने अपना डंडा चलाया है और आईमेफ के डंडे का असर ये हुआ है कि सहबास सरीफ ने टैक्स बढ़ा दिया है 40 पर 30 अब जब टैक्स बढ़ गया इस स्क्रीन पर आप आप आर्टिकल देख सकते हैं तो जनता अंदर से बौकलाई हुई है मांगाई तो पहले से ही है उपर से ये टैक्स का बढ़ना बहुत सारे वर्गों को यहां पर अब औस अंतोस में डाल रहा है और जितने लोग औस अंत पाकिस्तान के गवर्मेंट के ऊपर जो करजा है वो करजा करीब सत्तर ट्रिलियन पाकिस्तानी रूपए का है जो एक बहुत बड़ा करजा है और अभी तो इनका दोस्त चाइना खुद मुसीबत में है तो ऐसे में इनको मदद भी कहीं से नहीं मिल सकती है अब जनता सवाल पूछेगी की भई ठीक है तुम कह रहे हो की करजा है लेकिन ये करजा तुमने क्यों लिया है सवाल ये उठता है इतने सालों से पाकिस्तान की जनता के लिए क्या किया गया है उन्हें क्यों नहीं एक अच्छा जीवन मिला है अगर आप एक अच्छे जीवन में रहते और बहुत सारा उन्नती करके बैठे हुए होते तो जनता सवाल नहीं करती कि हाँ जी कर जा है तो दीरे दीरे चुका देंगे एक अच्छी लाइफ स्टाइल जीतो रहे हैं हम लेकिन वो भी नहीं है तो पाकिस्तान की जनता के बीच में पहले से ही समस्याएं हैं और इस समस्या क किसे दो से और बहुत अच्छे से उठा रहे हैं इमरान खान जानते हैं कि इस वक्त एक ऐसा माहूल बना हुआ है कि हम यहां पर प्रोटेश्ट कर सकते हैं और यहां पर प्रोटेश्ट सुरू हो चुका है कहा जारहे किसुक्रवार से सनीवार तक PTI समर्थकों और कारिकरताओं की इसलामाबाद और लाहोर में सुरच्छा कर्मियों के साथ जड़ब भी हो गई पार्टी के कई कारिकरताओं को गिरफतार भी कर लिया गया और इमरान खान और उनके समर्थकों के खिलाप नए मामले भी दर्ज हो गए अब इसी भीच इन्हों ने सभा सरीप ने धमकाने वाले अंदाज में कहा है कि सुनो पाकिस्तान के तहरीके इंसाफ पार्टी और इमरान खान हम तुमें 2014 की तरफ फिर से करने नहीं देंगे अब ये 2014 में क्या हुआ था इन्हों ने वे सरकार के खिलाप प्रोटेस्ट शुरू किया था इमरान कान ने जब ये प्रोटेस्ट शुरू किया था तो उस समय चीन के राष्टपती आने वाले थी और चीन से पहले सिरलंका के राश्पती भी आने वाले थे और दोनों ही पाकिस्तान में निवेस के मकसद से आ रहे थे पर यहाँ पर पूरा मामला पलट गया प्रोटेस्ट इस तरीके से होने लगा कि यात्रा पहले सिरलंका के राश्पती ने रद की और फिर जिनपिंग ने रद्द कर दी थी और यही सीन इस वक्त हो रहा है सौधी की डेलिगेशन आई हुई है यह सौधी की डेलिगेशन से बातचित कर रहे हैं कि हमारे देश के अंदर निवेश करो वहीं दूसरी तरफ यह चाह रहे हैं कि सम्मिट करके हम दुनिया को दिखाएं कि देखो जी हमने सम्मिट कर दिया 15 और 16 अक्टूबर को इसलामाबाद में होना है सब कुछ अच्छे से हो गया ऐसा न हो कि कोई अपना जाना प्रोटेस्ट की वज़ा से कैंसिल कर दे वहीं एक वर्स से अधिक समय से रावल पिंडी क अधियाला जेल में बंद खान ने अपनी पार्टी से डी चौक पर ही रह लिया योजित करने को कहा है 2014 में डी चौक पे 126 दिनों का धेरना दिया गया था जिसके कारण चीन के राश्पति सी जिन पिंग को अपनी पाकिस्तान यात्रा अस्थगित करनी पड़ी इसलामाबाद में अभी माहोल एकदम खराब है और अभी क्या है अभी चीन के परदान मंतरी एक बार फिर दूपच्छिय यात्रा कर रहे हैं राश्पति तो नहीं आ रहे हैं लेकिन चीन के परदान मंतरी यहां पर आ रहे हैं और ऐसा लगता है कि इस बार भी इमरान खान गुड़गोवर करने वाले हैं अब देखना होगा आगे क्या क्या चीजे होती हैं पर इन सब के बीच में फ्रांस और भारत ने कमाल कर दिया है एक दम बहुत बढ़िया भारत रूस के साथ काफी लंबी साजेदारी भारत की रही है और आज भी है पर अब रूस थोड़ा ध पर अब भारत ने फ्रांस के साथ साजेदारी बनानी शुरू कर दी है आपने देखा होगा अजी डोबाल फ्रांस पहुंचे थे अब ऐसा क्या बना रहा है फ्रांस इससे अंदाजा लगाईए फिर मैं आपको ये बताऊंगी कि आखिरकार फ्रांस और भारत ने एक ऐसा क पर नितिक साजेदारी के तहद एरोनौटिक क्लस्टर कैंपस एरोनौटिक और इस्पेस ट्रेनिंग ये सब कुछ ही यहां पर करने जा रहे हैं यहां पर पूरी की पूरी इंडस्ट्री वसाना चाह रहे हैं किसी भी चीज में साधारन भासा में समझीए कहा जाता है दो र हमें सारे टेकनोलोजी के नौलेज नहीं तो कम से कम कुछ प्राइम टेकनोलोजी के नौलेज मिल जाते हैं तो हम बहुत सारे साल को बहुत सारे सोध को सोध में जाने वाले समय को बचा सकते हैं फ्रांस और भारत की साजेदारी पे भारत को क्या-क्या फाइदा हो सकता है ये देखिए हमने राफेल विमान को खरीदा और अब राफेल का एक बहुत ही एडवांस वर्जन पे काम कर रहा है फ्रांस और ये एडवांस वर्जन है F5 और F5 कुछ वैसे ही काम करेगी जैसे की मदर सीप कॉंसेप्ट होता है कैट वारियर कॉंसेप्ट है उस तरीके से काम बताया गया है कि किस तरीके से कैट वारियर का जो कॉंसेप्ट है उस कॉंसेप्ट को राफेल के साथ भी लागू किया जाएगा माना जा रहा है कि 2033 तक ये सामिल किया जा सकता है फ्रांस की सेना में और कहा जा रहा है कि F5 के बनने तक में ये उसके साथ सामिल हो जाएगा F5 दुस्मन के एर डिफेंस सिस्टम को मुख्य रूप से निसाना मनाएगा भारत के साथ फ्रांस की राफेल विमानों की डील है और ये जो कदम है ये आने वाले दिनों में भारत के राफेल के लिए भी बहुती बढ़ियां सिद्ध होगा वैसे आपको क्या लगता है कि भारत और फ्रांस की साजेदारी लंबी ठीकेगी या नहीं कमेंट कर अपनी राए जरू बताएं जल मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ